हेलो एवरीवन, वेलकम टू ए यूट्यूब चानल एब्रीडे लाइफ लेसर नोन स्पाइसेस ऑफ इंडिया में आज हम हाजिर है एक नई स्पाइस के साथ आज की हमारी स्पाइस है हुर हुर जिसे हुल हुल वाइल मस्टर्ड के नाम से भी जाना जाता है और इसका बिटानिकल नेम है कलेयोम इकसेंट्रा यह जो आपके सामने है यह हुर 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 है आप देखिए इसे यह मस्टर्ड नहीं है मस्टर्ड तो गोल सी होती है इसकी जो बाउंडरी होती है थोड़ी सी इर्रेगुलर होती है हुरहुर पुरे भारत भर में पाया जाता है और इसको कमर्शली कल्टिवेट नहीं किया जाता है खेतों में खुद बाखुद खरपतवार की तरह वीट की तरह उग जाता है और आप देखेंगे इसके यह जो बीज है इनका रंग गहरे भूरे रंग से ब्राउन कलर से काले यह जुक्त युल पहते हो सकते हैं और ऐसका नेल में ऑनका तरह के पीसार गुद आपारती नेल में तो जिसके श Re bowls फेल् tak इसके जाते है उसका टेष कहरे तेंपरिंग के जलिए फिर करी इसक interpret done Chinese माइल्ड साइड में रहता है इसका फ्लेवर यह मस्टर्ड की तरह पंजन नहीं होता है हुरुर में बहुत सारे औशदिय गुण भी मौजूद है मैं जब भी आपसे औशदिय गुण के बारे में बात करती हूँ इस चीज को कंटिन्यू करने से पहले मैं आपसे एक छोटी सी कहानी शेयर करना चाहते हूँ प्राचीन भारत में जब भी विद्यार्थी लोग मेडिकल की पढ़ाई करते थे तो वो जिस भी गुरुकुल में रहते थे वहाँ पर उनके गुरु जब उनकी पढ़ाई समाप्त होने लगती थी उनको कहते थे आप आश्रम के चारो दिशाओं में जाईए और कोई भी ऐसा प्लांट लेके आईए जिसमें कोई भी औश्रद्य गुण मौझूद ना हो तो जो भी विद्यार्थी खाली हाथ लोड़ के आता था उसे उस परिक्षा में सफल घोशित कर दिया जाता था तो आप इस बात से समझ गए होंगे कि इस प्रित्वी पर कोई भी वनस्पती कोई भी पेड़ और पॉंधा ऐसा नहीं है जिसमें कोई भी औश्रद्य गुण मौझूद ना हो तो अब हम बात करते हैं अपने हुरहुर की औश्रद्य गुण के बारे में हुरहुर गैस्ट किया जाता है I hope मेरी ये information आपकी everyday life में useful रहेगी thanks for watching